आज के हमारे इस video का टॉपिक है can RCCB work without earthing. मतलब जो RCCB होती है क्या ये बिना earthing के काम करती है या फिर नहीं करती। दोस्तों आज का जो यह सवाल है ये आप में से कई लोगों ने मुझसे काफी बार कमेंट करके पूछा है। लोगों के मन में कंफ्यूजन इस बात को लेके होता है कि उनके घर में या फिर उनके इंडस्ट्री में कुछ एरिया ऐसा है जहां पर earthing नहीं हो रखी है और अब वह उस जगह पर ह्यूमन प्रोटेक्शन चाहते हैं, मतलब कि वह वहां पर इलेक्ट्रिकल शॉक से प्रोटेक्शन चाहते हैं और इसके लिए वे वहां पे RCCB लगाना चाहते हैं। लेकिन उनके मन में क्वेश्चन बार-बार घूम रहा है कि वहां पर पहले से earthing तो है नहीं, तो अब अगर वह उस जगह पर RCCB को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो क्या उन्हें पहले earthing को करना जरूरी है या फिर नहीं जरूरी? क्या RCCB हमारे बिना earthing के काम करेगी या फिर नहीं करेगी? तो दोस्तों इसी सवाल से रिलेटेड जो भी आपके डाउट है सारे इस video में क्लियर होने वाले हैं, तो बिना ज्यादा देरी करे video को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों video के स्टार्टिंग में अगर मैं आपको डायरेक्ट इस सवाल का जवाब बताऊं तो सिंपल सी बात ऐसी है कि हमारी जो RCCB होती है इस RCCB को वर्क करने के लिए earthing की रिक्वायरमेंट नहीं है। RCCB जो हमें प्रोटेक्शन देती है, जो सर्किट को ट्रिप करती है, वह करंट की अनबैलेंसिंग को सेंस करती है और उसके द्वारा करती है। लेकिन दोस्तों अगर आप इलेक्ट्रिकल बैकग्राउंड से हैं तो आपको RCCB की थोड़ी वर्किंग क्लियर होनी चाहिए ताकि आपको फ्यूचर में इससे रिलेटेड कोई भी डाउट ना रहे। अगर मैं आपको सिर्फ दो मिनट के अंदर RCCB के वर्किंग समझाऊं तो RCCB की वर्किंग काफी ज्यादा सिंपल होती है। जैसे मान लीजिए कि हमारे पास में एक RCCB है और ये मेरे पास में एक लोड है। उदाहरण के लिए मान लेता हूँ कि मेरे पास में एक ये मोटर है। अब दोस्तों जब जनरली मैं हमारी इस मोटर को सप्लाई देता हूं तो उस केस में क्या करता हूं, मैं हमारी इस मोटर में एक फेस वायर और एक न्यूट्रल वायर लाके कनेक्ट कर देता हूं और ऐसा करते ही क्या होता है, हमारे इस वायर में से करंट फ्लो होने लग जाता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि हमारी जो ये मोटर है ये मोटर पांच एम्पियर करंट ले रही है तो पांच एम्पियर ही हमारा फेस वायर में ही फ्लो हो रहा होगा और पांच एम्पियर ही हमारा न्यूट्रल वायर में ही फ्लो हो रहा होगा। लेकिन अब जब कभी कोई फॉल्ट की सिचुएशन होती है, अब फॉल्ट कई तरीके के हो सकते हैं। उदाहरण के लिए मान लेते हैं कि हमारा जो फेस वायर है ये फेस वायर कहीं से लीकेज हो गया, इस फेस वायर में कहीं से इंसुलेशन जो है इसका वो ब्रेक हो गया और किसी ह्यूमन ने आके यहाँ पे इसको छू लिया, उसके कारण क्या होगा दोस्तों, हमें इलेक्ट्रिकल शॉक लगेगा और कुछ करंट क्या होगा हमारी बॉडी में भी फ्लो होने लग जाएगा। अब जब हमारी बॉडी में करंट फ्लो होगा तो इसके कारण क्या होगा, हमारा जो फेस वायर है और जो न्यूट्रल वायर है इन दोनों वायर के अंदर जो करंट फ्लो होना चाहिए था, जो बिल्कुल same as it is current flow होना चाहिए था, वो बिल्कुल सेम नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि कुछ जो करंट है वो हमारी बॉडी में फ्लो होने लग गया है, इसकी वजह से इन दोनों करंट के वैल्यू में कुछ डिफरेंस हो जाएगा, ये दोनों बैलेंस नहीं होंगे। और अगर इन दोनों करंट के बीच में बैलेंसिंग नहीं है तो उस केस में हमारी जो RCCB होती है ये RCCB सिस्टम को ट्रिप करा देती है, मतलब कि आगे सप्लाई जाने रोक देती है। अब RCCB को कनेक्ट कैसे किया जाता है, तो RCCB की कनेक्टिंग बिल्कुल सेम MCB की तरह है। हम जो भी सप्लाई हमारे लोड को देना चाहते हैं वह सप्लाई वह सप्लाई हम डायरेक्ट हमारे लोड को नहीं देंगे। जैसे मैं फेस न्यूट्रल देना चाहता हूँ तो, तो पहले मैं RCCB में कनेक्ट करूंगा और RCCB के आउटपुट से मैं मेरे लोड को सप्लाई दूंगा। अब ऐसा करने से क्या होगा, तो अब हमारी RCCB हमेशा इन दोनों वायर के करंट को सेंस करती रहेगी, वो देखती रहेगी कि जितना करंट जा रहा है उतना ही करंट वहां पर रिटर्न हो रहा है नहीं हो रहा। अगर कहीं पे भी अनबैलेंस होगा तो उस समय RCCB ट्रिप कर जाएगी और इसी तरीके से RCCB हमें प्रोटेक्शन देती है। दोस्तों यहाँ पर एक छोटी सी बात ध्यान रखिए, जो कि मैं आपको ऑलरेडी कई बार बता चुका हूँ कि अगर आप कभी भी RCCB लगा रहे हैं तो उस केस में आप कभी भी ऐसा मत कीजिए कि आप MCB को या दूसरा कोई सर्किट ब्रेकर को आप इग्नोर कर दो। आपको एक छोटी सी बात का ध्यान रखना चाहिए कि जो RCCB होती है, इस RCCB का काम होता है ह्यूमन को प्रोटेक्शन देना, जबकि जो हमारी MCB होती है, इस MCB का काम होता है हमारे जो इलेक्ट्रिकल के उपकरण है उन इलेक्ट्रिकल के उपकरण को प्रोटेक्शन देना। तो आप इस बात का ध्यान रखिए कि अगर आपने RCCB लगा दी और आपने MCB को नहीं लगाया, MCB को इग्नोर किया, तो उसके बाद में अगर कभी भी आपका जो उपकरण है वह उपकरण ज्यादा करंट लेता है या कभी कहीं पे शॉर्ट सर्किट हो जाता है, तो उस केस में RCCB आपको प्रोटेक्शन नहीं देगी, क्योंकि RCCB का जो मेन काम होता है वह होता है हमारे अनावश्यक करंट को रोकना, हमारे ह्यूमन को प्रोटेक्शन देना। जबकि हमारे जो उपकरण है उस उपकरण के प्रोटेक्शन के लिए हमारे दूसरे सर्किट ब्रेकर बने हुए जैसे कि MCB, MCCB। तो इसलिए हमेशा ध्यान रखिए कि RCCB के साथ में एक हमेशा बैकअप के लिए सर्किट ब्रेकर होना चाहिए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का ये वीडियो हेल्पफुल साबित हुआ होगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज वीडियो को लाइक करके जरूर बताइएगा। अगर आपका कोई भी सवाल इस वीडियो के प्रति इलेक्ट्रिकल आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल आप पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।